सारे ज़रूरी टिप्स के साथ परफेक्ट ब्रेड डो बनाने की रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस डो को बनाने के बाद आप घर पर ही बड़ी आसानी से ब्रेड, बंस, pizza कुछ भी बना सकते हैं। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है एक बाउल और उसमें मैं डाल रही हूँ 1 कप गुनगुना दूध। इसकी जगह पर आप 1 कप गुनगुना पानी भी ले सकते हैं।
इसमें ना तो आप ठंडे दूध का इस्तेमाल करें और ना ही गर्म दूध का। यदि दूध बहुत अधिक गर्म या ठंडा होगा तो हमारा ईस्ट एक्टिव नहीं हो पाएगा। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ 3 चम्मच नॉर्मल शुगर। उसे डालने के बाद अब मैं यहाँ डाल रही हूँ 1 चम्मच ड्राई ईस्ट। ये किसी भी अच्छे जनरल स्टोर में आपको आसानी से मिल जाएगा या फिर आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। उसके बाद इसे हमें इस तरह से चम्मच से हिलाकर मिला लेना है और अब इसे ढककर हमें 10 से 15 मिनट तक रखना है ताकि ईस्ट अच्छे से एक्टिव हो जाए। 10 मिनट हो चुके हैं और ईस्ट हमारा यहाँ बहुत ही अच्छे से एक्टिव हो चुका है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से। आइए अब हम ब्रेड डो बनाना शुरू करते हैं। तो एक दूसरे बर्तन में मैंने यहाँ लिया है 3 कप मैदा। इस मैदे को मैंने बहुत ही अच्छे से 2 बार छान लिया है। अब 1 चम्मच नमक मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और उसे भी इस तरह से अच्छे से मैदे में मिला लेंगे। एक ख़ास टिप्स कि यदि आप कभी भी ब्रेड डो बना रहे हैं तो डायरेक्ट ईस्ट में कभी भी नमक ना डालें, वरना ब्रेड नहीं बनेगी। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ जो ईस्ट हमने एक्टिव करके रखा है उसे पूरी तरह से इसमें डाल लेना है और अब स्पून की हेल्प से उसे इस तरह से गोल गोल घुमाते हुए हम मिला लेंगे। और अब अपने हाथों की हेल्प से हम डो बनाना शुरू करेंगे। तो इस तरह से हाथों से हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ कप पानी। इस हाफ कप पानी को मैंने थोड़ी थोड़ी मात्रा में यहाँ डाला है और इसका इस तरह से डो तैयार किया है। यह बहुत ही स्टिकी सा डो आपको पहले लगेगा, मगर जैसे जैसे आप इस डो को अच्छे से मसलेंगे यह बिल्कुल रबर की तरह होता जाएगा। आप कितना भी इसे खींचेंगे मगर यह टूटेगा नहीं।
अब किचन काउंटर टॉप को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है और अब मैं वहाँ रख कर इसे इस तरह से मसल रही हूँ। इस तरह से हमें लगभग 15 से 20 मिनट तक इसे अच्छे से खींच खींच कर मसलना है। आप चाहें तो किसी बड़े बर्तन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर इस तरह से यदि आप किचन काउंटर टॉप पर इसे मसलते हैं तो आपको इसे मसलने में ज़्यादा आसानी होगी। और यहाँ अब लगभग 10 मिनट हो चुके हैं। तो इस स्टेज पर मैं इसमें डाल रही हूँ 4 टीस्पून बटर। ये अनसॉल्टेड बटर है, आप चाहे तो सॉल्टेड बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
या फिर सिंपल रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल आप इसमें कर सकते हैं।
उसके बाद इसे इस तरह से अच्छे से हमें फिर से 5 मिनट तक मिला लेना है ताकि ऑयल या फिर बटर जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो इसमें पूरी तरह से अच्छे से मिल जाए। और अब आप देख सकते हैं कि पहले जिस स्टेज में हमारा डो था अब उस स्टेज में बिल्कुल नहीं है, इसका टेक्सचर चेंज हो चुका है। अब यह बिल्कुल रबर की तरह हो चुका है, आप कितना भी इसे खींचे मगर यह टूटेगा नहीं। तो अब एक स्क्रैपर की हेल्प से इसे इस तरह से एक जगह इकट्ठा कर ले।
अब जिस बर्तन में हमें इसे रखना है उसमें इस तरह से थोड़ा सा ऑयल ले लेंगे और चारों ओर स्प्रेड करेंगे और उसके बाद हम उसमें डो रखेंगे। और अब डो को इस तरह से बिल्कुल अच्छे से हम सेट कर लेंगे ताकि कहीं भी उसमें क्रैक्स वगैरह ना हो। और अब उसके बाद तेल और पानी दोनों का मिश्रण हम बना लेंगे और इसके ऊपर इस तरह से हम स्प्रेड कर देंगे डो के ऊपर ताकि यह अच्छे से सेट हो जाए। और अब मैं यहाँ ले रही हूँ एक क्लिंग रैप और उससे बर्तन को इस तरह से पूरी तरह से कवर कर देना है हमें। आप चाहें तो इसे किसी बर्तन से भी ढक सकते हैं।
अच्छे से कवर कर लिया है इसे और अब इसे लगभग 1 से 1.5 घंटे तक हमें किसी गर्म जगह में रखना है ताकि यह अच्छे से इम्प्रूव हो जाए।
1.5 घंटे के बाद आप देख सकते हैं कि हमारा डो फूल कर डबल से भी अधिक हो चुका है। अब हम क्लिंग रैप हटा देंगे। उसके बाद हम इस पर मैदा छिड़केंगे ताकि जब हम इस पर पंच करें तो हमारा हाथ मैदे से चिपके ना। उसके बाद हम पंच करेंगे और इससे हवा निकालेंगे और फिर से डो को एक साथ इस तरह मिला लेंगे हम। और अब इसे फिर से किचन काउंटर टॉप पर हम रखेंगे और थोड़ा सा मैदा या फिर अपने हाथों में आप तेल या बटर भी ले सकते हैं और फिर से हम इसे इस तरह से गूंथ कर इससे अच्छे से मिला लेंगे। तो तैयार है हमारा ऑल इन वन डो। इससे आप ब्रेड, pizza, बंस, पाव कुछ भी बना सकते हैं। अपने आने वाले वीडियोस में मैं इससे रिलेटेड बहुत से नई नई रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करूंगी, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो मिलती हूँ नई नई रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए बाय।